Welcome back to my YouTube channel world literature. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Thyestes Play by Seneca, जो कि क्लासिकल drama में एक मास्टरपीस है। अगर हम लोग इस प्ले की बात करें तो इतना फेमस क्यों है, ये इस वजह से क्योंकि ग्रीक और रोमन लैंग्वेज का ये मिक्सअप है। इसके अंदर ग्रीक सब्जेक्ट यूज़ हुआ है और रोमन ट्रेजेडी है ये, तो latin लैंग्वेज के हवाले से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसको मिली। तो इसी वजह से ये जो प्ले है Thyestes, इसको जो है वो ग्रीक्स में भी इंपॉर्टेंस मिलती है और रोमन लिटरेचर में भी इतनी इंपॉर्टेंस मिलती है। और जो Thyestes Play की अगर हम लोग बात करें, इसको इसके अंदर जो करेक्टर्स यूज़ हुए हैं वो ऑलरेडी ग्रीक जो ट्रेजेडीज़ लिखी गई हैं उनके अंदर यूज़ हो चुके हैं, तो उस वजह से उसके साथ कनेक्शन भी है इसका, तो इस वजह से इसको जो है वो मास्टरपीस कंसीडर किया जाता है क्लासिकल लिटरेचर के अंदर। अब आते हैं अपने राइटर की तरफ। राइटर को अगर हम डिस्कस करें तो Lucius Annaeus Seneca the younger, ये इनका फुल नेम है। फोर बीसी में इनकी बर्थ हुई थी, सिक्सटी फाइव एडी में इनकी डेथ हुई थी और इनको seneca के नेम की वजह से जो है वो जाना जाता है। स्टोइक फिलोसफर थे एंशिएंट रोम के, स्टेट्समैन थे, ड्रामाटिस्ट थे और इन्होंने पोस्ट ऑगस्टन एज के अंदर जो latin literature लिखा जा रहा था उसके अंदर भी अपना रोल प्ले किया था। ये हमारा शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन हो गया अपने राइटर का। अब करते हैं अपने प्ले को डिस्कस। हमारा जो प्ले है Thyestes, कि Thyestes जो है ये हमारा मेन करेक्टर भी है हमारे इस प्ले में, उसी के नाम पे जो है ना ये प्ले भी रखा गया है। ये फर्स्ट सेंचुरी एडी के अंदर जो है ना इसको लिखा गया था और इसकी जो लाइंस हैं वो अप्रोक्सीमेटली हैं one thousand one hundred twelve lines जो है ना वर्स हैं इस प्ले की, और इसको जो है वो seneca ने लिखा था। लेकिन इसके अंदर जो एक इंपॉर्टेंट बात है ना, या फिर जो एक इंटरेस्टिंग चीज़ है इस प्ले में, वो ये है कि इसके अंदर रोमन ट्रेजेडी को यूज़ किया गया है। मीन्स के सेटिंग या फिर जो थीम्स हैं या फिर जो स्ट्रक्चर है प्ले का वो रोमन ट्रेजेडीज़ वाला है, और लेकिन जो इसके अंदर सब्जेक्ट को यूज़ किया गया है वो ग्रीक है। मीन्स के इस प्ले से पहले ऑलरेडी जो है ना वो बहुत सारी ग्रीक ट्रेजेडीज़ बन चुकी थी, तो ये उनका सीक्वल भी है, उन्हीं के करेक्टर्स को यूज़ करके एक न्यू चीज़ जो है ना वो राइटर ने क्रिएट की है। लाइक जैसे यूरिपिटीज़ हमने पढ़ा है वो है, फिर एगामेमनन वाली जो ट्रायोलॉजी है ग्रीक के अंदर, greek literature के अंदर, वो हम पढ़ें तो इसकी, इस प्ले की जो बेस है ना वही करेक्टर्स हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट करके उन सभी करेक्टर्स को जो है वो यूज़ किया गया है। फर्दर अगर हम इस प्ले की बात करें तो इस प्ले के अंदर जो है वो स्टोरी क्या डिस्कस की गई है, यहाँ पर इसका जो बैकग्राउंड है वो क्या है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो Thyestes Play है ना, इसके अंदर दो भाई हैं, ट्विंस हैं जो कि प्रिंसेस हैं अब, और इनकी ना स्ट्रगल ये है कि इन्होंने अब अपने फादर की डेथ के बाद जो है वो थ्रोन लेना है, मीन्स के किंगशिप लेनी है। अब वो लेनी किस जगह की है, आर्गस जो है ना ये एक प्लेस है, वहाँ की ये जो है वो थ्रोनशिप या फिर हम कह सकते हैं किंगशिप जो है ना वो लेना चाहते हैं, और ये ईस्टर्न पेलोपोनीज में है आर्गस, ये जो किंगडम है।
अब ये जो फाइट है, ये जो वॉर है, इन दो भाइयों के दरमियान चलती है और ये ट्विन जो ब्रदर्स हैं इनकी फ़ाइट का एंड रिज़ल्ट क्या होगा वो हम स्टोरी डिस्कस करके ही अपना रिज़ल्ट जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने बैकग्राउंड की तरफ चलते हैं, उसके बाद जो है वो अपनी स्टोरी को डिस्कस करेंगे। स्टोरी का बैकग्राउंड इस तरह से स्टार्ट होता है कि हमारे पास दो टिटुलर फिगर हैं हमारे प्ले के अंदर। Thyestes जो है वो एक ब्रदर का नाम है, सेकंड जो ब्रदर है वो एट्रियस है और ये दोनों फादर हैं एगामेमनन के। एगामेमनन जो है ना इसकी पेरेंटहुड को जो है ना वो डाउटफुल है इस प्ले के अंदर, क्योंकि Thyestes ने कुछ ऐसा किया था कि जिसकी वजह से इसकी जो पेरेंटहुड है कि एक्चुअली में ये सन है किसका, क्योंकि ये सन तो एट्रियस की वाइफ का है। तो अब ये जो है वो हम लोग डिस्क्लोज़ करेंगे अपनी स्टोरी के अंदर। और इनका जो फादर है Thyestes एंड एट्रियस, उनका नाम, उसका नाम है पिलोप्स। अभी जो पिलोप्स है इसकी डेथ हो चुकी है। Thyestes एंड एट्रियस के ग्रैंडफादर टेंटलस ने Thyestes एंड एट्रियस के फादर पिलोप्स का मर्डर किया था और मर्डर करने के बाद उसका जो ब्लड है वो गॉड को दिया था, लेकिन गॉड को जो है वो कोई हैप्पीनेस नहीं हुई इस ब्लड से, इसीलिए पिलोप की जो लाइफ है ना उसको वापस कर दी गई थी। उसके बाद पिलोप को जो ना एक प्रिंसेस जो है ना वो पसंद आ जाती है हिपोडेमिया, और उसके फादर का नाम होता है एनामस। अभी जो पिलोप होता है एनामस का मर्डर कर देता है और उसके बाद जो इसकी मैरिज है ना वो हिपोडेमिया से हो जाती है। अब पिलोप एंड हिपोडेमिया के दो सन होते हैं जिसका नाम है एट्रियस एंड Thyestes. अब इन दोनों की जो स्टोरी है वो चलती है और ये दोनों जो हैं वो किंगशिप लेना चाहते हैं और इस किंगशिप के लिए इन दोनों में जो फाइट होती है उसका जो सबसे पहले मेन करेक्टर हमारा है Thyestes, जो कि एट्रियस का ब्रदर है और एग्जाइल में है। सेकंड जो है वो एट्रियस है जो कि आर्गस का किंग है, आर्गस जो कि किंगडम है। थर्ड करेक्टर है टेंटलस का। टेंटलस जो है ये Thyestes का बेटा भी है और इसने अपने बेटे का नाम अपने ग्रैंडफादर के नाम पर ही रखा था। नेक्स्ट है प्लेस्थेंस, ये जो है वो Thyestes का सन है, एक साइलेंट रोल है इस प्ले के अंदर। नेक्स्ट करेक्टर है हमारे पास टेंटुलस जो कि ग्रैंडफादर हैं एट्रियस एंड Thyestes, उनकी गोस्ट। नेक्स्ट करेक्टर है फ्यूरिया का, जिसको जो है वो मेगेरिया भी जो है ना सेकंड निकनेम दिया गया है स्टोरी के अंदर। सेटलस नेक्स्ट करेक्टर है हमारे पास जो कि एट्रियस का गॉड है और उसके बाद नंशियस है जो कि एक मैसेंजर है और कोरस है। कोरस उसको कहा जाता है जो कि म्यूज़िकल चेयर्स के साथ जो है ना वो कुछ भी वो प्ले करते हैं सॉन्ग टाइप, उनको कोरस कहा जाता है। ये हमारे कुछ करेक्टर। अब इस प्ले की जो हम summary को है ना वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो है वो हमारे पास एक फ्यूरीज आती हैं जिसको जो है वो मगैरा कहा गया है। इसको आप कोई इवल सोल भी कह सकते हैं, इवल आप ये भी कह सकते हैं, कोई भी गॉडेस टाइप जो है ना वो है। ये अब जो है ना वो टेंटलस की जो गोस्ट है उसकी रूह को ये बुलाती है, जो कि ग्रैंडफादर है एट्रियस का और Thyestes का। और ये ना अब इस इनके क्राइम्स के बारे में यहाँ पे जो है ना वो डिस्क्लोज़ करती है। इनके क्राइम में क्या है, जो हाउस ऑफ टेंटलस है उसके अंदर मर्डर हो रहा है, इंसेस्ट हो रहा है, अडल्ट्री हो रही है, हब्रियस है, मैडनेस है, इन सब चीज़ों को ना जो है वो मेगारा जो है वो बताती है, डिस्क्लोज़ करती है स्टोरी के स्टार्ट में। ये जो फ्यूरी है ना या फिर ये जो गॉडेस है ये रिवील करती है कि Thyestes जो है ना वो अपने ही दो सन्स का जो ब्लड है ना उसको या फिर उसका जो मीट है वो खाएगा और वो भी खिलाएगा इसका कौन, इसका जो ब्रदर है ना वो एट्रियस है। ये सब सुनकर जो टेंटलस था वो काफ़ी ज़्यादा हॉरिफाइड हो जाता है और वो अगेन जो है ना वो अंडरग्राउंड चला जाता है। अंडरग्राउंड मीन्स के वहाँ पे इसको सिर्फ पनिशमेंट दी गई होती है, क्योंकि इसने भी तो क्राइम किया था ना पिलोप्स का मर्डर करने का, जो कि एट्रियस और Thyestes के फादर थे। उस मर्डर की वजह से इनके ग्रैंडफादर को अंडरग्राउंड भेज दिया जाता है। वहाँ पे सिर्फ इनको ब्रेड एंड वाटर दी जाती है और वहीं पे ये रहते हैं। अब जो टेंटलस है ये अपने बच्चों को काफ़ी ज़्यादा इन सब चीज़ों से रोकने की कोशिश करता है, लेकिन जो मेगेरा है जो कि गॉडेस है, बैड चीज़ें जो है ना वो इनके अंदर ट्राइगर करती हैं, मीन्स कि इनको फोर्स करती है कि ये जो सारी बुरी चीज़ें कर रहे हैं ना एट्रियस एंड Thyestes, वो मज़ीद करें और इनका डाउनफॉल हो। जो कोरस है वो भी आ जाते हैं और वहाँ पे प्ले करना सॉन्ग शुरू कर देते हैं। मीन्स कि ना ये कुछ ऐसा प्ले करते हैं जिससे जो फैमिली को कोई मॉरल लेसन भी मिले और ये जो रॉयल फैमिली है इनकी जो फॉर्चून है वो भी बेटर हो सके। तो यहाँ पे आके ये आर्गोस में आ जाते हैं। आर्गोस इस किंगडम का जो नेम है, वहाँ पे आके ये प्ले करना स्टार्ट कर देते हैं। टेंटलस जिसको पनिशमेंट दी जा चुकी है और रॉयल फैमिली के अब ये जो क्राइम्स है ये उनके लिए प्रे करते हैं कि इनको जो है इनके जो सारे सिंस हैं वो जो है वो फिनिश हो जाएं, इनको जो है वो उन सब से जो है ना वो फ्रीडम मिल जाए। इन्होंने अपनी लाइफ में रॉयल फैमिली ने जितने भी सिंस किए हैं अभी तक। एट्रियस जो कि आर्गोस का किंग है, आर्गस किंगडम का, अब ये जो है ना Thyestes से बदला लेना चाहता है। ये बदला इस चीज़ का लेना चाहता है कि इसने जो है ना वो एट्रियस की वाइफ एरोप को जो है ना वो सड्यूस किया था और उसके बाद वहाँ से इसकी वाइफ की हेल्प से ही इसने ना एक चीज़ चुरा ली थी जिसको रैम टाइप कहा जाता है, जिसकी वजह से ही किंगशिप मिलनी थी, क्योंकि वो तो एट्रियस के पास थी। तो Thyestes ने उस टाइम पे किंगशिप लेने के लिए ये सब कुछ किया था और इसकी वजह से इसके जो एट्रियस के सन थे ना दो, अगमैमनन और मैनुलस, इनकी जो पेटर्निटी है वो भी डाउटफुल हो गई थी कि एक्चुअली में ये सन्स Thyestes के हैं या फिर एट्रियस के हैं, क्योंकि Thyestes ने इसकी वाइफ जो एरोप है उसको सड्यूस किया था और इस चीज़ का ये बदला जो है ना एट्रियस अब इससे लेना चाहता है। इसने जो है वो इसके लिए एक प्लान भी बनाया है।
कोरस जो है वो यहाँ पे बताता है कि जो किंग को किस टाइम किस टाइप का होना चाहिए, मीन्स के किंग किस तरह से अपनी नेशन को सर्व कर सकते हैं, क्योंकि ये परफॉर्म कर रहे हैं सॉन्ग्स के थ्रू, तो इस वजह से ये जो है हारमोनी की होप करते हैं और रॉयल फैमिली के वेल बीइंग के लिए यहाँ पे प्रे करते हैं। ये सारा जो है वो सीन चल रहा होता है। देन जो एट्रियस है वो प्रिटेंड करता है कि अब वो बहुत ज़्यादा हैप्पी है और जो है ना वो Thyestes को यहाँ पे जो रॉयल फैमिली है उसके अंदर दोबारा वापस बुला लेता है अपने सन्स की हेल्प से, और उसके साथ जो है प्रॉमिस करता है कि मैं तुम्हें जो हाफ किंगडम है ना वो अपना दे दूँगा। Thyestes बहुत ज़्यादा हैरान होता है कि ये जो मेरा ब्रदर है एट्रियस, इसको क्या हो गया है, क्योंकि मैंने इसके साथ जो है वो गलत किया था, इसकी वाइफ को सड्यूस किया था, तो इस वजह से ये इतना अब हैप्पी कैसे है और मेरे साथ इतना अच्छे से मिल क्यों रहा है। लेकिन Thyestes भी काफ़ी हैप्पी होता है इस बात पे, लेकिन एट्रियस जो है उसने एक बैड गेम प्लान की हुई होती है। अब वो बैड गेम क्या है, Thyestes के जो दोनों सन्स हैं उनके साथ ये जो है वो बहुत बुरा करने वाला होता है, लेकिन इस बात का जो है वो सिर्फ इसी को पता होता है, एट्रियस को। कोरस जो है वो फैमिली की स्ट्रेंथ के लिए यहाँ पे सॉन्ग्स गाते हैं जब ये जो है वो हैप्पी मोमेंट देखते हैं रॉयल फैमिली में। और कोरस को ये भी पता होता है कि ये जो पीसफुल इन्वायरमेंट है ये किसी ना किसी वॉर का सिंबल है। अब वो वॉर जो है वो अब होने वाली है क्योंकि प्ले का जो एंड है वो भी आ रहा है। एट्रियस का बैड गेम है वो यहाँ पे रिवील होता है। एट्रियस जो है वो Thyestes के जो सन्स थे यहाँ पे उसके जो चिल्ड्रंस थे उनको सेक्रीफाइस कर देता है। अब वो सेक्रीफाइस जब कर देता है उनका जो ब्लड होता है वो Thyestes की वाइन में मिला देता है और उनका जो मीट होता है उसको एज अ सूप या फिर एज अ फूड जो है वो Thyestes के सामने रखता है। लेकिन Thyestes को बिल्कुल नहीं पता है कि ये इसके जो चिल्ड्रन हैं उन्हीं का मीट है या फिर जो इसकी वाइन में ब्लड है वो इसका है। Thyestes को जो है वो ड्रिंक दी जाती है, वो पीता है, लेकिन एट्रियस जो है ना वो उसके बाद रिवील, एट्रियस उसके बाद रिवील करता है Thyestes के सामने कि ये तुम्हारे ही जो सन्स हैं उन्हीं का ब्लड था और जो तुमने फूड खाया है वो भी तुम्हारे सन्स का ही था। क्योंकि Thyestes जो है ना वो बाद में डिमांड करता है कि मेरे जो सन्स हैं उनकी जो बॉडी है मुझे दे दो, लेकिन जो एट्रियस है वो तो उनको ऑलरेडी जो है वो कुक कर चुका होता है। Thyestes इस बात पे बहुत ज़्यादा जो है वो अपसेट हो जाता है, ट्रॉमेटिक हो जाता है और प्रे करता है कि एट्रियस से भी जो है ना वो ऐसा ही रिवेंज जो है वो गॉड ले। लेकिन ये यहाँ पे प्रे ही करता रह जाता है और इसकी जो स्टोरी है वो यहाँ पे एंड हो जाती है इस प्ले की। अब आते हैं इसके इंपॉर्टेंट थीम्स की तरफ। इंपॉर्टेंट थीम्स में है the destructive power of desire, कि जो इंसान के अंदर या फिर ह्यूमन बीइंग के अंदर डिज़ायर जो होती है ना उसकी डिस्ट्रक्टिव पावर भी होती है, क्योंकि डिज़ायर पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी होती है। जब हम किसी चीज़ को ओवर विश्ड करना स्टार्ट कर देते हैं या फिर उसको रॉन्ग वे से जो है वो लेना स्टार्ट कर देते हैं तो देन जो है वो एक डिस्ट्रक्टिव पावर बन जाती है। नेक्स्ट जो थीम है वो है the overturning of the natural order.
अब ये जो इन्होंने नेचुरल ऑर्डर था उसको ओवरटर्न किया था, जिसकी वजह से गॉड एंड गॉडेसेस इन सब से जो है वो रॉयल फैमिली से नाराज़ हो गए थे। नेक्स्ट जो है वो है the meaning and the nature of power. ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट थीम्स है जिसको हमने देख लिया है। आई होप कि आपको ये जो स्टोरी है वो समझ आ गई होगी। स्टोरी बहुत इजी थी, बहुत इंटरेस्टिंग थी। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.